सबापती महोदे किसानों की उपज की आप नाधिक कीमत दे सकते हैं, नाधिक उपजाने के लिए जो सादन देश में उपलब्द हैं, उनकी तरफ आपका ध्यान जा रहा है। जो कुछ आप कर रहे हैं, उससे कोई अच्छा बविश्य नजर नहीं आ रहा है। मैं यही कहना चाहता हूँ की आप देखें की आपके कारे क्रम में कहां त्रूटी है, कहां कमी है। आपने कर लगा रखे हैं, आपने जो कर लगाए हैं, वे तो लगाए ही हैं। हमारे प्रिदेश में तो जमीन पर पच्छिस प्रतीसत जायदा कर भी लगा दिये गए हैं। इतना बोज अगर किसान पर होगा, तो उसकी कमर तूट जाएगी। वह पहले से तूटी जा रही है, लेकिन वे इन करों को देने के लिए भी तयार हैं। यदि आप उस तरह के साधन उन किसानों के लिए तैयार करें। हमारे उत्तर प्रिदेश के कुछ जिले हैं, पूर्वी जिले हैं, जहां पर बहुत बुरी इस्तिती हैं। हमारे सदन के एक सदस्य ने रो रो कर आपको यह बताया था कि वहां लोगों को दो रुपे मजदूरी में मिलते हैं। इतना ही एक दिन की उनकी मजदूरी है। सरकार ने एक आयोग की नियुक्ती की थी, ताकि वहां पर कुछ विकास के कार्य किये जाएं। वह योजिना भी अब खटाई में पड़ गई है। आपका ध्यान इन समस्त चीजों की और कैसे दिलाया जाए। कैसे आपका ध्यान इन सभी कठनाई की और आकर्सित किया जाए। समझ में नहीं आता। यातायात के सादन की इस्तिती यह है कि ट्रेनों ने दूसरे दरजे में भीड भाड का कोई ठिकाना नहीं है। उसकी कोई सीमा नहीं है। हर रोज ऐसा मालूम पढ़ता है कि कोई मेला चल रहा है। आपके पास अच्छे इंजन है, अच्छे गती वाले इंजन है, लाइन भी अच्छी है, तो क्यूं नहीं दूसरे दरजे के अधिक डिब्बे लगाए जा सकते हैं। लोगों को कुछ सुविदा मिल जाए, वह काम नहीं किया जा रहा है। आपको किसान की दिहात में रहने वाले आदमी की मजदूर की परवा नहीं है, जो समस्त कठनाई को जहलने में लगा रहता है। आपके सारे कारे करम को पूरा करने में उसमें कहां से सकती आएगी। कैसे वे अधिक अन उपजा कर आपको दे सकेंगे। आप इन सब बातों पर विचार करें। आपने बड़े बड़े फारम बना दिये हैं। क्या उन्हें आपके फारम से कोई लाब मिल रहा है। सकते हैं।